हेलो दोस्तों, exam Guru online study YouTube channel में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम जानेंगे गुजरात का इतिहास। जब मध्यकालीन भारत के दौरान जो स्वतंत्र प्रांत थे उनमें गुजरात का इतिहास क्या रहा, ये इस वीडियो में हम जानेंगे। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, इस बेल आइकन को जरूर दबाइए ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो शुरू करते हैं वीडियो। सन बारह सौ सत्तानवे ईस्वी में अलाउद्दीन ने गुजरात के शासक राजा कर्ण को पराजित कर गुजरात को दिल्ली सल्तनत में मिला लिया था। इसके बाद मोहम्मद शाह तुगलक ने जफर खां को गुजरात का सूबेदार बनाया। जफर खां ने सुल्तान मुजफ्फर शाह की उपाधि ग्रहण करके 1407 में गुजरात को स्वतंत्र राज्य घोषित कर दिया। इसके बाद 1411 में ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई। इसके बाद आगे शासक आए अहमद शाह और सुल्तान महमूद बेगड़ा। इनके बारे में भी हम आगे जानेंगे। अहमद शाह, इसे गुजरात के स्वतंत्र राज्य का वास्तविक संस्थापक माना जाता है। इसने अहमदनगर नामक नगर की स्थापना की और पाटन से राजधानी हटाकर अहमदाबाद को राजधानी बनाया। इसने गुजरात में प्रथम बार हिंदुओं पर जजिया कर लगाया। इसके शासनकाल में ही मिस्र के प्रसिद्ध विद्वान बदरुद्दीन दामीन गुजरात की यात्रा की और चौदह सौ तरतालीस ईस्वी में इसकी मृत्यु हो गई। मृत्यु के बाद उसका पुत्र मोहम्मद शाह द्वितीय गद्दी पर बैठा। मोहम्मद शाह को उसकी दानी प्रवृत्ति के कारण लोग स्वर्ण दान करने वाला कहते थे। चौदह सौ इक्यावन ईस्वी में मोहम्मद की मृत्यु हो गई। इसके बाद कुतुबुद्दीन अहमद सिंहासन पर बैठा, जिसकी चौदह सौ अट्ठावन ईस्वी में मृत्यु हो गई। कुतुबुद्दीन के बाद फतेह खां बुल फतेह महमूद की उपाधि धारण कर गुजरात का सुल्तान बना, जिसको महमूद बेगड़ा के नाम से जाना जाता है। तो सुल्तान महमूद बेगड़ा के बारे में हम जानेंगे। इसने गिरनार के समीप मुस्तफ़ाबाद की स्थापना करके उसे अपनी राजधानी बनाया। इसके दरबार में संस्कृत का विद्वान उदयराज दरबारी कवि था, जिसने महमूद चरित्र नामक काव्य लिखा। 1511 को इसकी मृत्यु हो गई। इसके बाद इसका पुत्र खलील खां मुजफ्फर शाह द्वितीय की उपाधि ग्रहण कर सिंहासन पर बैठा। 1526 ईस्वी में इसकी मृत्यु के बाद बहादुर शाह गुजरात के सिंहासन पर बैठा। 1531 ईस्वी में इसने मालवा को जीतकर गुजरात में मिला लिया। आगे है 1535 ईस्वी में मुगल शासक हुमायूं ने उसे पराजित करके गुजरात के बाहर कर दिया, परंतु हुमायूं के वापस आने पर बहादुर शाह ने पुनः गुजरात पर अधिकार कर लिया। पंद्रह सौ सैंतीस ईस्वी में इसकी हत्या पुर्तगालियों द्वारा कर दी गई। इसके बाद पंद्रह सौ तिहत्तर ईस्वी में अकबर ने गुजरात को मुगल साम्राज्य में मिला लिया। तो दोस्तों ये था गुजरात का इतिहास। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक करिए, शेयर करिए। धन्यवाद।